छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ मर्यादित ने सहायक प्रबंधक श्रेणी के कुछ पदों पर भर्ती का एक विस्तृत विज्ञापन जारी कर दिया है और ये भर्तियाँ होनी है 180 संविदा पदों पर। इसकी स्वीकृति मिली है और इसकी भर्ती व्यावसायिक परीक्षा मंडल के माध्यम से होनी है। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं ज़ीरो पीरियड। आज इस वीडियो में हम लोग इसी भर्ती के बारे में बात करें। पूरा विज्ञापन मैं आपके सामने रखूंगा, आप चैनल पर बने रहिए। मगर इसके पहले मैं स्पष्ट कर दूं कि यहाँ एक वर्ड लिखा हुआ है 180 संविदा पदों पर। इसका मतलब ये जो भर्तियां हैं वो संविदा आधार की भर्तियां हैं। आइए समझते हैं इस सर्कुलर में कौन-कौन सी बातें उल्लेखित हैं। छत्तीसगढ़ शासन के पत्र क्रमांक एक टू नाइन वन फोर एक नंबर दिया पत्र का, दिनांक तीस नौ दो हज़ार इक्कीस तथा पत्र क्रमांक टू फोर फाइव थ्री पाँच आठ दो हज़ार बाईस के द्वारा सहायक प्रबंधक उपार्जन प्रक्रिया निर्माण एवं प्रबंधन के 180 संविदा पदों की स्वीकृति तथा व्यावसायिक परीक्षा मंडल के माध्यम से भर्ती की अनुमति दी गई है। उक्त संविदा पदों पर नियुक्ति छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ मर्यादित में लागू कर्मचारी भर्ती वर्गीकरण तथा सेवा शर्तें नियम उन्नीस सौ चौरानवे में उल्लेखित प्रावधानों के अंतर्गत की जाएगी। इसके लिए छत्तीसगढ़ के मूल निवासी ही पात्र होंगे और वे ही आवेदन कर पाएंगे। ऑनलाइन आवेदन आपको करना होगा। व्यावसायिक परीक्षा मंडल यानी कि व्यापम की वेबसाइट पर आवेदन मंगाए जाएंगे। इसके लिए दूसरा पॉइंट दिया है परीक्षा आयोजन हेतु कार्यक्रम और रिक्त पदों की वर्गवार संख्या एवं वेतनमान का विवरण। तो संख्या कितनी है, कहां पर है, ये समझ लें। सबसे पहले सहायक प्रबंधक उपार्जन के 42 अनारक्षित पद हैं, कुल मिलाकर के 100 पद बनते हैं। पैंतीस हजार सात सौ पचास रुपये मासिक एकमुश्त संविदा वेतन आपको मिलेगा। सहायक प्रबंधक प्रक्रिया के 21 अनारक्षित पद हैं, 50 इसके टोटल पोस्ट बनते हैं। पैंतीस हजार सात सौ पचास रुपये मासिक वेतन आपको मिलेगा इसमें भी। सहायक प्रबंधक निर्माण के 6 अनारक्षित पद हैं, जिसमें 15 कुल मिलाकर के पद बनते हैं और पैंतीस हजार सात सौ पचास रुपये यहाँ पर भी आपको एक मुश्त पा-, मासिक पारिश्रमिक दिया जाएगा। इसी तरह से सहायक प्रबंधक, अ, प्रबंधन के 6 पद अनारक्षित हैं और 15 ही कुल पद हैं और यही सैलरी यहाँ पर भी बताई गई है पैंतीस हजार सात सौ पचास रुपये। कुल मिलाकर के 180 पद बनते हैं और सभी पद संविदा आधार पर भरे जाने हैं।
योग्यताएँ क्या क्या होंगी इस पर बात करें तो सहायक प्रबंधक उपार्जन के लिए आपको मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एग्रीकल्चर, हार्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री इन तीनों में से किसी एक में स्नातक हो, बीएससी हो, अनारक्षित अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 60 प्रतिशत अंकों एवं अनुसूचित जाति जनजाति के लिए पचपन प्रतिशत अंकों के साथ आपको परीक्षा उत्तीर्ण करनी पड़ेगी। सहायक प्रबंधक प्रक्रिया के लिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से मैकेनिकल इंजीनियरिंग में बीटेक हो या बीई हो, जो अनारक्षित वर्ग के हैं या अन्य पिछड़ा वर्ग के हैं उनको 60 प्रतिशत अंक और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए 55 प्रतिशत अंकों के साथ परीक्षा उत्तीर्ण किया होना जरूरी है। सहायक प्रबंधक निर्माण के लिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से सिविल इंजीनियरिंग में बीटेक या बीई हो, अनारक्षित या अन्य पिछड़ा वर्ग का अगर कैंडिडेट है तो उसे 60 परसेंट होना जरूरी है और एससी या एसटी कैटेगरी का है तो 55 प्रतिशत अंकों के साथ उसको स्नातक होना जरूरी है। फिर सहायक प्रबंधक प्रबंधन के लिए मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एमबीए होना जरूरी है। इसके अलावा अनारक्षित अन्य पिछड़ा वर्ग इन दोनों कैटेगरी के लिए 60 परसेंट और एससी एसटी कैटेगरी के लिए 55 परसेंट मिनिमम क्वालिफिकेशन के साथ होना ज़रूरी है। आयु सीमा की बात करें तो सहायक प्रबंधक उपार्जन प्रक्रिया निर्माण और प्रबंधक इनमें एक एक तेईस को न्यूनतम 21 वर्ष और अधिकतम 35 वर्ष इनकी आयु सीमा निर्धारित की गई है। जो छूट है उसका बहुत लंबा चौड़ा विवरण है, मैं इस पर नहीं जा रहा हूँ। हाँ, महिलाओं के लिए 10 साल की छूट होती है, वो मैंने आपको बता दिया जो कि बिंदु क्रमांक तीन में लिखा हुआ है। इसके अलावा अनेक छूट है, आप अपने स्तर पर उसको देख लें। इसके लिए एक लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी। पूरी प्रक्रिया मैं बता दूँ आपको क्या होगी। इसके लिए लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी और ये परीक्षा आयोजित करेगा व्यापम, और उसके बाद एक मेरिट सूची जारी कर दी जाएगी। आपको छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना जरूरी है, इसके लिए मूल निवास का प्रमाण पत्र लगाना पड़ेगा। और चयनित अभ्यर्थी को नियुक्ति के समय समस्त प्रमाण पत्र की मूल प्रतियां सत्यापन हेतु प्रस्तुत करनी होगी। उसके बाद ही आपको संयुक्त संयुक्त संविदा नियुक्ति का आदेश जारी किया जाएगा। और इसमें कौन सी महत्वपूर्ण बात है वो मैं देख लेता हूँ, फिर आपके साथ उसको साझा कर दूंगा। ये सब सारी वही नियमों नियमों का उल्लेख किया गया है जिसमें सामान्यतः हर परीक्षा में लिखा जाता है, तो इसलिए मैं उनको वापस रिपीट नहीं कर रहा हूँ। ये सोलहवां बिंदु मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए। उपरोक्त पदों पर संयुक्त संविदा नियुक्ति प्रथम बार तीन वर्ष के लिए होगी, किंतु संघ की आवश्यकता के आधार पर संविदा पर यह नियुक्ति व्यक्ति की उपयुक्तता का आकलन कर एक बार में एक साल के लिए फिर बढ़ाया जा सकेगा। प्रथम तीन वर्ष की अवधि समाप्त होने पर संविदा नियुक्ति स्वयमेव समाप्त मानी जाएगी और सेवा समाप्त करने के लिए पृथक से कोई आदेश जारी करना आवश्यक नहीं होगा। संविदा नियुक्ति की अवधि समाप्ति होने पर संविदा नियुक्ति स्वयमेव निरस्त होगी, इसके लिए अलग से कोई आदेश जारी नहीं करेगा और पृथक से आदेश जारी करना आवश्यक नहीं होगा। ये दो बार इन्होंने लिखा है। और दोनों में से किसी एक पक्ष द्वारा एक माह की पूर्व सूचना या उसके एवज में एक माह का वेतन देकर संविदा नियुक्ति समाप्त की जा सकेगी। किसी भी तरह का पेंशन, उपादान या मृत्यु लाभ आदि की पात्रता भी आपको नहीं होगी। चिकित्सा प्रतिपूर्ति की पात्रता नहीं होगी। अवकाश के बारे में कहा गया है कि प्रत्येक कैलेंडर वर्ष में 18 दिनों के आकस्मिक अवकाश तथा तीन दिनों का ऐच्छिक अवकाश का वो उनको राइट होगा, वो उनको मिलेगा ये। और वर्ष के मध्य में नियुक्त होने अथवा सेवा मुक्त होने पर आकस्मिक अवकाश की पात्रता की गणना पूर्ण महीनों के आनुपातिक आधार पर की जाएगी। पदों की संख्या कम या ज़्यादा हो सकती है, ये बात भी बताई गई है। और लिखित परीक्षा के लिए आपको कोई टीएडीए नहीं दिया जाएगा। पंजीकृत डाक एवं स्पीड पोस्ट से भेजे जाने वाले आवेदन मान्य नहीं होंगे। मतलब आपको cgvyapam की वेबसाइट पर जाकर के ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करना है और पूरा जो निर्देश है किस तरह से परीक्षा होगी, ये निर्देश अगर आपको समझना हो तो आपको cgvyapam की वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, वहाँ पर ये सारा कुछ उपलब्ध है। ये कार्यकारी संचालक छत्तीसगढ़ राज्य व लघु वनोपज संघ की तरफ से जारी किया गया निर्देश है। तो अगर आप परीक्षा के संबंध में कुछ जानना चाहते होंगे तो आपको व्यापम की साइट पर जाना पड़ेगा। वहाँ पर आप इसके वेबसाइट पर जाएंगे तो लिंक जो दिया गया होगा उसको क्लिक करने पर आपको परीक्षा के सारे निर्देश मिल जाएंगे। शुभकामनाओं के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पर विराम दे रहा हूं। आगे आपसे फिर बात करेंगे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।